47 लेखिए, the sum of the digits of, digits in unit place of all numbers formed with the help of 3, 4, 5, 6, taken all at a time, समझे इसको, अगर माल लीजी, four digit number सब को चुछ करना है ना जी, all at a time कह रहा है, तो अगर माल लीजी unit place पे हम लोग 3 को ही ले लेते हैं, 3 को रखते देते हैं, तब ये 3 places हो गया, तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि sum of the digits बता है, ठीक है, sum of the digits बताला है, ठीक है, unit place की sum of the digits, तो यहाँ पे 3 आप अगर fix कर देते हैं, तो बाकी 3 places के लिए क्या हो जागा, 3 क्या factorial हो जाएगा, अच्छा, 3 के factorial times ये भी आएगा यहाँ पर, 3 के factorial times ये भी रहेगा, इतना, इतना times 3, 3, 3, 3, 3, 3 के factorial times, तो इसके लिए, इसे करके रखोगे, तो इसे ये, ये 3 कितना बढ़ाएगा, 3 के factorial times, तो unit place, unit place पे ये 3 कितना बढ़ाएगा, 3 के factorial times, तो 3 के factorial times जब 3 आएगा, यानि कि 6 times आएगा, यानि कि unit place पे digit का sum क्या हो जागा, 3 into में 3 का factorial, बात को समझे, clear हुआ, यहाँ पर, जब 3 रखते हैं, unit place पे unit place पे ये 3 कितना times हैगा, तो जितना arrangement हो गए यहाँ पे digit के उतना बार, है न जी, अगर ये 3 के, 3 digits बजगे, और 3 places बजगे, तो इन 3 के factorial हो जागा, यानि कि ये 3 जो है, 3 के factorial times आएगा, यानि कहने का मतलग कि यहाँ पे 4, 5 सीख लिए सकते हो, या पिर यहाँ 5, यहाँ 4, यहाँ पे 6, तो यह 3 रहेगा ना, यहाँ पे, है कि नहीं, 4 digit number में, तो यह 3, 3 के factorial times हैगा, अगर माल यहाँ 3 को लेकर, हमनों 4 fix कर जाएगे, तो बजगे यहाँ पे 3 places, और बाकी other number, 4 को छोड़कर, 3, 5, 6 को arrange करने का तरीका, 3 के factorial हो जागा, यहाँ पे unit place पे, यह 4 जो होगा, 3 के factorial times हैगा, उसी तरह से 6 जो होगा, आपके 3 के factorial times हैगा, है ना जी, तो टोटल यहाँ पे दिखिए 3 के factorial common कर लेते हैं, तो यहाँ बज़ जाएगा, 3, 4, 5, 6, 3 के factorial 6, और यहाँ पे दिखिए इन सब को add कर जाते हैं, यहाँ 18, है ना जी, तो यह 108 आ जागा, इसका answer B number, तो यही कोशन थे हैं, आपका पूरा एक्सेस्ट,